आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल ओम Graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं batch export. EDIUS का batch export क्या होता है, उसको कैसे यूज करते हैं और उसको यूज करने से क्या फ़ायदा है। तो फ़ायदा तो ये है कि मान के चलिए आप चार पाँच घंटे का एक वेडिंग वीडियो आप एडिट करके रखे हैं और आपको पार्ट बाय पार्ट सेव लगाना है। जैसे कि एक घंटे का वीडियो सेव लगाना है, एक घंटे के बाद फिर एक घंटे से दो घंटे का वीडियो सेव लगाना है, तो पार्ट बाय पार्ट आप EXPORT कर सकते हैं एक बार में। जैसे होता है क्या कि आप 30 मिनट का वीडियो आपको सेव करना है तो इंड आउट लगाएं और एफ इलेवन प्रेस करके आप 30 मिनट का वीडियो EXPORT कर दिए, सेव कर दिए। लेकिन दोबारा से जब वो 30 मिनट का वीडियो सेव हो गया तो फिर से आपको दोबारा उसको सेव लगाना पड़ेगा 30 मिनट के बाद वाले वीडियो को। फिर उसके बाद जो बचेगा उसके बाद, मतलब कि बार-बार आपको ये करना नहीं पड़ेगा। batch export ऐसा चीज़ है, उसमें आप एक बार पाँच घंटा दस घंटा का आप एडिटिंग कर लीजिए और एक बार सबको आप EXPORT कर सकते हैं पार्ट बाय पार्ट। तो आज उसी का टॉपिक हम लेके आए हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड अगर कुछ भी जानकारी लेना है तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाएं, वहां पे कमेंट करें, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारे डिस्प्ले पे EDIUS आपको दिख रहा होगा। EDIUS में सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो आपको वीडियो EXPORT करना है, जो आपको मास्टर बनाना है या फिर एडिटिंग किया हुआ वीडियो है, तो हम सबसे पहले यहाँ पे ले आते हैं। तो ये मेरे पास कुछ क्लिप है, मेरे पास एडिटिंग का कोई प्रोजेक्ट बना हुआ नहीं था, इसीलिए हम मास्टर बना के आपको दिखाते हैं कि batch export क्या है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे आपको वीडियो ले आना है और कंट्रोल ए प्रेस करके इसको टाइमलाइन पे ले आना है, ठीक है। इतना तो आप जानते होंगे, हम सिर्फ batch export के बारे में आपको बताएंगे। तो इसको कैसे पार्ट बाय पार्ट सेव लगाते हैं, इसमें डिजॉल्व लगा देते हैं कंट्रोल ए प्रेस करके और कंट्रोल पी, डिजॉल्व लग गया। ये अगर डिजॉल्व लगाना नहीं चाह जानते हैं आप तो हमारे पीछे वाले वीडियो में जाइए, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब देखिए ये वीडियो मेरा पाँच मिनट का है, पाँच मिनट कुछ सेकंड का है, पाँच मिनट छप्पन सेकंड का है। अब इसको मान के चलिए कि हमको एक मिनट से डेढ़ मिनट में इसको सेव लगाना है, तो हम यहाँ पे आउट लगाते हैं और यहाँ के बाद का जो वीडियो है फिर हमको सेव लगाना है यहाँ से यहाँ तक, फिर इस हमको सेव लगाना है यहाँ से यहाँ तक। तो बार बार आपको इन आउट लगा के आपको सेव करके आपको EXPORT करना होता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, हम एक बार में आपको बताते हैं। करना क्या है कि जहां से जहां तक का आपका वीडियो सेव करना है। जैसे मान के चलिए यहां से यहां तक का मेरा वीडियो एक क्लिप में सेव होना चाहिए, तो यहां पे आप चले जाइएगा और यहाँ पे देखिए एक batch export का एक ऑप्शन दिया हुआ रहता है, इस पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे जो सबसे पहले प्लस दिख रहा है ऐड टू batch export, इसका बटन का नाम है, इस पे क्लिक कीजिएगा।
तो जो आपका प्रिंट टू फाइल का जो है, आप जो F11 प्रेस करके जिसको जो लाते हैं वो यहाँ पे डायरेक्ट खुल जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे आपको टिक करना है बार बार, export between in and out, इस पे आपको क्लिक करके add to batch export list, इस पे क्लिक कर लेना है। और आपको ये वीडियो कहाँ रखना है उसका एक फोल्डर बना लीजिए आप। जैसे हम यहाँ पे मास्टर नाम का एक फोल्डर बना लिए। अब यहाँ पे हमको जीरो वन फाइल का नाम दे दिए और यहाँ पे ओके कर दिए। इसको थोड़ा सा आप छोटा कर लीजिए, यहाँ पे इस तरीके से हमने छोटा कर लिया ताकि यहाँ पे हमको टाइम दिख सके। अब यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ पे हमने एक्स प्रेस किया। एक्स प्रेस करने से ये होता है कि इन और आउट दोनों जो लगा हुआ रहता है वो खत्म हो जाता है। अब यहाँ पे फिर से आई प्रेस करना है और अब देखिए यहाँ से यहाँ तक का हमको वीडियो पार्ट टू में सेव करना है, मतलब ये दूसरा क्लिप में। तो फिर से आपको यहाँ पे प्लस पे चले जाना है और यहाँ पे आपको टिक कर देना है और इसके बाद आपको जिस फाइल में सेव करना है, जैसे इस पे करना है तो ऐड बिन कीजिए और फाइल नेम दे दीजिए जीरो टू। अब इसको आप सेव कर लीजिए। अब देखिए इसको यहाँ से अब यहाँ, मतलब कि अब यहाँ से और यहाँ तक का वीडियो एक, एक क्लिप में बनाना है तो आप यहाँ से आई और इंड प्रेस कीजिए और यहाँ पे आ जाइएगा। उसके बाद वो मतलब कि इन आउट लग गया इसमें। अब देखिए फिर से यहाँ पे जाना है और उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर लेना है और जो फाइल में सेव करना है आपको ऐड टू बैच पर क्लिक करना है और इस बार फाइल का नाम देते हैं जीरो थ्री, मतलब zero one zero two zero three ये हो गया। अब यहाँ पे सेव कर देंगे। तो सेव जैसे ही करेंगे तो एक यहाँ पे डायलॉग बॉक्स ओपन होके आ जाएगा। देखिए इस तरीके से डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको EXPORT पे क्लिक कर देना है। EXPORT पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो होगा ये कि जो पहले हमने इन आउट यहाँ पे लगाया था, पहला क्लिप तो ये हो गया, फिर यहाँ से यहाँ तक हमने इन आउट लगाया था, दूसरा क्लिप ये हो गया। अब मान के चलिए कि मेरे पास पाँच छः घंटा का मास्टर बनाना है तो आप पार्ट बाय पार्ट लगा दीजिए, आप दूसरा काम कर सकते हैं सिस्टम में, तीसरा काम कर सकते हैं। मतलब कि आपको बार बार इन आउट लगा के एफ इलेवन प्रेस करके सेव करने का ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड अगर कुछ जानकारी लेना है, कुछ पूछना है तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाएं, वहां पे कमेंट करें, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।